नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सत्येंद्र तोमर और आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel concept with Satyendra में। चलिए मैं आपके सामने लेकर आया हूं रक्त परिसंचरण तंत्र का पार्ट टू। रक्त परिसंचरण तंत्र का पार्ट टू, पार्ट वन में हमने आरबीसी तक ख़त्म कर लिया था। अब हम देखेंगे श्वेत रक्त कणिकाएं या डब्ल्यूबीसी से आगे का। तो श्वेत रक्त कणिकाएं या फिर डब्ल्यूबीसी जिसको हम बोलते हैं वाइट ब्लड कॉर्पल्स या वाइट ब्लड सेल्स। तो जो श्वेत रक्त कणिकाएं होती हैं इनमें हीमोग्लोबिन जो होता है अनुपस्थित होता है, और हीमोग्लोबिन अनुपस्थित होने के कारण ही इनका रंग कैसा होता है, तो इनका रंग होता है सफ़ेद। कैसा होता है? सफ़ेद होता है। जो आपकी वाइट ब्लड सेल्स होती हैं ये मुख्यतः दो प्रकार की होती हैं, ग्रेनुलोसाइट्स और एग्रेनुलोसाइट्स। कैसी? ग्रेन्युलोसाइट्स और एग्रेन्युलोसाइट्स दो प्रकार की होती हैं। ग्रेनुलोसाइट्स जिस पे आपके कण चिपके रहते हैं, क्या चिपके रहते हैं? कण चिपके रहते हैं। और एग्रेन्युलोसाइट्स जो होते हैं वो आपके जिन पे कण नहीं चिपके रहते हैं। तो ये भी तीन प्रकारों और दो प्रकारों में बटी होती हैं। तो मुख्यतः हम ये कह सकते हैं कि वाइट ब्लड सेल्स जो आपकी श्वेत रक्त कणिकाएं हैं वो कितने प्रकार की हैं? मुख्यतः पांच प्रकार की। हालांकि दो प्रकारों को, एक को तीन में एक को दो में बांटा गया है, लेकिन आप डायरेक्ट भी ऐसे मान सकते हैं कि व्हाइट ब्लड सेल्स जो है वो पांच प्रकार की हैं। कौन कौन सी? मोनोसाइट्स, लिम्फोसाइट्स, इओसिनोफिल, बेसोफिल और न्यूट्रोफिल। जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा होगा स्पष्ट रूप से, monocytes, lymphocytes, eosinophil, basophil, neutrophil. अब इसमें कौन कौन सी कोशिकाओं का क्या काम होता है वो हम अलग अलग सभी का काम देखेंगे। भाई मोनोसाइट्स का क्या काम है, इओसिनोफिल का क्या काम है, बेसोफिल का क्या काम है, न्यूट्रोफिल का क्या काम है, लिम्फोसाइट्स का क्या काम है, सभी कोशिकाओं का अलग अलग हम कार्य देखेंगे। तो जो आपकी श्वेत रक्त कणिकाएं होती हैं इनका आकार कैसा होता है? जैसे मैंने आपको बताया था कि आरबीसी का आकार कैसा है, चपटा है, उभयावतल है। लेकिन जो आपकी डब्ल्यूबीसी होती है इनका कोई फिक्स आकार नहीं होता है, निश्चित आकार नहीं होता। इनकी संख्या जो है वो आरबीसी से कम होती है और इनमें केंद्रक जो है वो उपस्थित होता है। लेकिन आरबीसी में क्या था? केंद्रक अनुपस्थित था, लेकिन डब्ल्यूबीसी में केंद्रक है। इनका जीवन काल कितना होता है? तो जीवन काल आपका 10 से 13 दिन या 10 से 15 दिन तक मान सकते हैं आप। और ये मुख्यतः कितने प्रकार की हैं? दो प्रकार की हैं। एक होती हैं कणिकामय श्वेत रक्त कणिकाएं जिन्हें हम ग्रेन्युलोसाइट्स बोलते हैं, और एक होती हैं कणिका विहीन श्वेत रक्त कणिकाएं या एग्रेनुलोसाइट्स, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया था ग्रेन्युलोसाइट्स और एग्रेनुलोसाइट्स। ठीक है, तीसरा जो पार्ट मैंने आपको बताया था प्लेटलेट्स, लेकिन प्लेटलेट्स को पढ़ने से पहले मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि वो जो पांच प्रकार की कोशिकाएं थी उनका काम क्या है। तो इनमें सबसे पहली है जैसे मोनोसाइट्स। क्या है? मोनोसाइट्स। तो मोनोसाइट्स नामक जो कोशिका होती है, डब्ल्यूबीसी होती है, इसका काम होता है कोशिकाओं का भक्षण करना। यानी ऐसी मान लीजिए जैसे मैंने कहा कि हमारे शरीर में कोई बैक्टीरिया एंटर कर गया, तो बैक्टीरिया क्या है? बैक्टीरिया एक कोशिका ही तो है भाई, एक कोशिकी जीव होता है बैक्टीरिया। तो जैसे ही मोनोसाइट्स को बैक्टीरिया दिखेगा तो उस बैक्टीरिया की कोशिका को पचा जाएगी, खा जाएगी। यानी एक तरीके से हम कह सकते हैं कि मान लीजिए कोई संक्रमित कोशिका है, खराब कोशिका है, उस खराब कोशिका को पचाने का काम किसका होता है? मोनोसाइट्स का होता है। लिम्फोसाइट्स का काम क्या काम होता है? लिम्फोसाइट्स का काम होता है एंटीबॉडी का निर्माण करना। किसका? एंटीबॉडी का निर्माण करना। जैसे मान लीजिए हम कहें कि एड्स, तो एड्स कौन से वायरस के कारण होता है? एचआईवी वायरस के कारण, ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस, ठीक है, या ह्यूमन इम्यूनो वायरस बोल सकते हैं उसको, एचआईवी वायरस। तो जो आपका एचआईवी वायरस होता है वो एचआईवी वायरस का काम होता है लिम्फोसाइट्स पर हमला करना। क्या करना? लिम्फोसाइट्स पर हमला। जैसे ही एचआईवी वायरस लिम्फोसाइट्स पर हमला करता है तो हमारी जो रोगों से लड़ने की क्षमता होती है उसे हम बोलते हैं एंटीबॉडी। एंटीबॉडी कमजोर हो जाती है। तो जब एंटीबॉडी कमजोर हो जाएगी तो जितनी भी बीमारियां होंगी वो सभी की सभी हमारे शरीर पर हमला बोल देंगी और वहां पर व्यक्ति को एक नहीं कई सारी बीमारियां हो जाएंगी। इसीलिए उसको कहा गया सिंड्रोम, एड्स। एड्स की फुल फॉर्म आप देखेंगे क्या होती है? Acquired immuno deficiency syndrome. Acquired immuno deficiency syndrome. तो सिंड्रोम का मतलब बीमारी नहीं होती है, सिंड्रोम का मतलब होता है बीमारियों का समूह। तो एड्स क्या है? एड्स कोई एक बीमारी नहीं है, एड्स सभी बीमारियों का समूह है। यानी जब एक ही व्यक्ति को बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं तब हम उसे एड्स की स्थिति कहते हैं, सिंड्रोम की स्थिति कहते हैं। तो व्यक्ति जो है वो एचआईवी के कारण नहीं मरता है, एचआईवी ने जो लिम्फोसाइट्स को कम कर दिया तो जिसके कारण और अन्य बीमारियां हो गई, उन अन्य बीमारियों से हमारा शरीर जो है वो लड़ नहीं पा रहा है, रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो गई है, जिसकी वजह से व्यक्ति की डेथ हो जाती है, ठीक है, एंटीबॉडी के कम होने के कारण। इसके अलावा अगर हम बात करें इओसिनोफिल और बेसोफिल, इनका काम क्या काम होता है? तो इनका काम होता है शरीर में एलर्जी पैदा करना। क्या? शरीर में एलर्जी पैदा करना। जैसे अगर मैं आपको बताऊं, जैसे खांसी, जुकाम, ये इस टाइप की सर्दी जैसे अगर आपको हो रही है तो समझ लीजिएगा इओसिनोफिल और बेसोफिल में कोई ना कोई गड़बड़ी है। न्यूट्रोफिल, न्यूट्रोफिल जो होती है इसका भी काम होता है कोशिकाओं का भक्षण करना, ठीक है, क्या होता है? कोशिकाओं का भक्षण करना। तो मोनोसाइट्स और न्यूट्रोफिल का काम तो समान ही है, कोशिकाओं का भक्षण करना। और जो आपकी लिम्फोसाइट्स होती है इसका काम है एंटीबॉडी का निर्माण करना, और इओसिनोफिल बेसोफिल जो है ये एलर्जी के लिए उत्तरदायी होती हैं, ठीक है। तो इनके मैंने आपको काम भी बता दिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो तीसरा पार्ट है बेटा आपका कौन सा? प्लेटलेट्स। कौन सा है? प्लेटलेट्स। तो प्लेटलेट्स केवल मनुष्य के रक्त में पाई जाती हैं, प्लेटलेट्स केवल मनुष्य के रक्त में पाई जाती हैं और इनकी संख्या जो है वो कितनी होती है? तो इनकी संख्या होती है तीन लाख एम एम क्यूब या तीन लाख घन <clears throat> तीन lakh M M cube millimetre cube बोल सकते हैं। इनका जो आकार होता है वो कैसा होता है? अनिश्चित होता है, फिक्स नहीं होता है। व्यास दो से चार मिली माइक्रोन का होता है। व्यास, इन कोशिकाओं का जो व्यास होता है वो दो से चार मिली माइक्रोन का होता है और इनमें जो केंद्रक होता है वो अनुपस्थित होता है। ये अस्थि मज्जा में निर्मित होती हैं। किसमें? अस्थि मज्जा में निर्मित होती हैं। अस्थि मज्जा कैसी भी हो सकती है, लाल भी हो सकती है और सफ़ेद भी हो सकती है। इनका जीवन काल कितना है? तो इनका जीवन काल है सात से दस दिन। कितना? सात से दस दिन। प्लेटलेट्स का काम क्या होता है? तो प्लेटलेट्स का काम होता है रक्त का थक्का बनाना। रक्त का थक्का बनाना, जैसे मान लीजिए आपकी उंगली कट गई या हाथ कट गया या आपको कहीं चोट लग गई, तो रक्त जो है भाई फ्लो होता रहेगा। तो रक्त को रोकने का काम कौन करता है? प्लेटलेट्स करती है। कौन करती है? प्लेटलेट्स। तो ये रुधिर का थक्का बनाती हैं, जिससे रक्त स्राव या रक्त का बहना जो होता है वो रुक जाता है तथा कटा हुआ स्थान थक्के से ढककर जीवाणुओं तथा धूल आदि से सुरक्षित हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने देखा प्लेटलेट्स जो होती हैं उनके काम क्या होते हैं। अब हम ये देखें कि पूरे के पूरे रुधिर के काम क्या है भाई। तो रुधिर के कई सारे काम होते हैं। पहला, ऑक्सीजन का परिवहन करना। जैसे ही हमने सांस ली, ऑक्सीजन में उपस्थित हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन से क्रिया करेगी और ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना देगी। जैसे ही ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाएगी तो वो ऑक्सी हीमोग्लोबिन कहाँ तक पहुंचेगी? प्रत्येक कोशिका तक पहुँच जाएगी। तो जैसे ही प्रत्येक कोशिका तक पहुंचेगी, कोशिका में कहाँ पर? माइटोकॉन्ड्रिया में। तो माइटोकॉन्ड्रिया आपका जो है वो माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीजन जो है वो ग्लूकोज को जलाती है और हमारे बॉडी को एनर्जी मिल जाती है, वहीं पर बन जाती है कार्बन डाइऑक्साइड। और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो पुनः क्रिया करती है हीमोग्लोबिन से और कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बना लेती है और फेफड़ों तक लौट के आ जाती है और वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो बाहर निकल जाती है, पुनः ये ऑक्सीजन से क्रिया करता है हीमोग्लोबिन। तो रुधिर का पहला काम हो गया ऑक्सीजन का परिवहन करना। इसके अलावा भोज्य पदार्थों का परिवहन, जैसे हमने कोई भी चीज़ खाई, मैंने आपको पाचन तंत्र पढ़ाया था पूरा का पूरा पाचन तंत्र मैंने आपको पढ़ा दिया है ना। तो पाचन तंत्र में मैंने आपको बताया था कि जब भी हम कोई चीज़ खाते हैं तो जब वो उस चीज़ का पाचन होता है तो पाचन होने के पश्चात जितने भी आवश्यक तत्व होते हैं वो सारे के सारे ब्लड में मिल जाते हैं, रक्त में। और रक्त क्या करता है, उनको बहाकर ले जाता है प्रत्येक कोशिका तक, और प्रत्येक कोशिका फिर क्या करती है भाई, उससे एनर्जी प्राप्त करती है। तो भोज्य पदार्थों का परिवहन। इसके अलावा हार्मोन का परिवहन, हमारे शरीर में बहुत सारे हार्मोन निकलते हैं, बहुत सारे हार्मोन निकलते हैं अन्य अन्य ग्रंथियों से, पिट्यूटरी ग्लैंड से बात करें, एड्रिनल ग्लैंड से बात करें, कई सारी थायरोक्सिन ग्लैंड से बात करें, तो वहाँ उन ग्लैंड से जितने भी हार्मोन निकलते हैं और हार्मोन को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने का काम कौन करता है? ब्लड करता है। ठीक है, ब्लड में वो मिलकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँच जाते हैं। इसके अलावा रोगों से रक्षा करता है, बिल्कुल करता है भाई। रोगों से रक्षा क्यों करता है? तो मैंने अभी अभी आपको बताया कि डब्ल्यूबीसी में एक प्रकार था जिसका नाम था लिम्फोसाइट्स। लिम्फोसाइट्स का क्या काम था? एंटीबॉडी का निर्माण करना। और जब उसका काम ही एंटीबॉडी का निर्माण करना है तो एंटीबॉडी क्या है? शरीर को रोगों से बचाने की क्षमता, यानी शरीर की जो रोगों से लड़ने की क्षमता है उसे क्या कहा जाता है? एंटीबॉडी कहा जाता है। तो एंटीबॉडी ब्लड का ही पार्ट है, तो वही ब्लड का काम क्या होगा? रोगों से रक्षा करना। इसके अलावा अगर हम देखें कि शारीरिक ताप का नियंत्रण, यानी बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करने का काम करता है, ठीक है। इसके अलावा रक्त स्राव को रोकना, यानी इसमें थ्रोम्बोसाइट्स की कोशिकाएं पाई जाती हैं, प्लेटलेट्स पाई जाती हैं, और प्लेटलेट्स का काम क्या होता है? ब्लड का थक्का बनाना, ठीक है। इसके अलावा जल संतुलन, जल संतुलन का मतलब क्या है भाई? ब्लड अगर मान लीजिए शरीर में पानी की कमी हो रही है या अधिकता हो रही है तो उसको मैनेज करने का काम कौन करता है? ब्लड करता है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो कोशिकाओं की उचित दशा, यानी कोशिकाओं की जो उचित दशा है उसको उचित दशा को बनाए रखने में रुधिर का काम है। अगर रुधिर प्रत्येक कोशिका तक ऑक्सीजन नहीं पहुंचाए तो सारी की सारी कोशिकाएं मर जाएंगी, ठीक है। जब सारी की सारी कोशिकाएं मर जाएंगी तो क्या होगा? व्यक्ति की डेथ हो जाएगी। तो वह ब्लड ही ऐसा एक चीज़ है जो क्या कर रही है, प्रत्येक कोशिका तक ऑक्सीजन को पहुंचाने का काम कर रही है। अगर ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगी तो कोशिका की मृत्यु हो जाएगी। इसके अलावा विभिन्न अंगों में सहयोग बनाता है, यानी ब्लड ऐसा तो है नहीं कि एक ही अंग में बहता है, सारे के सारे अंगों में बह रहा है तो सभी अंगों में समन्वय बना रहा है। अगर ब्लड को एक अंग में बहना बंद कर दें तो क्या होगा, उस अंग का समन्वय जो है वो पूरे शरीर से खत्म हो जाएगा, लकवा मार जाएगा। इसी को लकवा की स्थिति तो कहते हैं। जैसे मान लीजिए ब्लड बह रहा है, बहते बहते रुक गया, थक्का जम गया, तो ब्लड बहना बंद हो गया, तो क्या होगा, यानी बॉडी का एक तरीके से हम कह सकते हैं कि उस पार्ट का काम जो है वो खराब हो जाएगा। इसके अलावा शरीर की सफाई करना, तो ये सारे के सारे काम किसके हैं, ब्लड के हैं, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। Thank you, thank you very much.